आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ का फिजिक्स इंग्लिश मीडियम में क्लास टेंथ के फिजिक्स के इंग्लिश मीडियम के हमने कम्प्रिट से लेबस साप प्वीडियो अप्लोड कर चुके हैं लेकिन आज एक टापिक हमारा बचा हुआ था और बहुत से स्टुरेंट्स का डिमांड था कि सार इस पर भी आप वीडियो बना दिजिए तो ये हम आज इसके लास्ट टापिक पर डिसकस करेंगे हमारा चेप्टर है तो ये बहुत छोटा सा चेप्टर है तो हम इसमें आज पढ़ेंगी हुमेन आई तीन टापिक, फोर टापिक है इसमें जो आपके एक्जाम में आ सकते हैं फर्स्ट इस इंट्रोड़क्शन आप हुमेन आईज एन इस डिफेक्ट्स उसमें कौन-कौन से डिफेक्ट्स होते हैं और कैसे हम उसको रिमूब करते हैं मिनिमाईज करते हैं सेकंड इस कलरफुल वर्ड मिन्स प्रिज्म डिस्पर्सन आफ लाइट लाइट का डिस्पर्सन पढ़ेंगे इन थर्ड इस स्केटरिंग और डैंबो स्केटरिंग और रैंबो यह छोटा सा टापिक है तो चलिए हम ही स्टार्ट करते हैं और यह देखिये घुमन आई कुछ टापिक है जिनको मैं आपको फिगर से आपको एस्लें कर रहा हूं यह हुमन आई नेम आप दे पार्ट्स और उसके वर्किंग को क्या काम करते हैं, ओके, देखिए यहाँ पर सबसे इंपॉर्टन बात यह है कि आप ध्यान रखना कि human eye जो होता है, इसमें जो हम lens यूज करते हैं, यह lens होता है, यूज नहीं करते हैं, तो God gifted है, human eye, यह बहुत अद्भूच च कि इसमें जो lens होता है, यह जो lens लगा होता है, यह convex lens होता है, lens is convex, the lens of human eye is convex, और इसका सबसे इंपॉर्टन प्रापर्टी यह है, कि यह बर्थ से, बर्थ होने से हमारे death होने तक इसका size नहीं change होता, पूरे human body में only one part है, जिसका size, lens का size constant होता है, नाखुन और बाल तक हमारे growth करते हैं, जो की living नहीं है, उसके बाद इसको nature नेचर ने ऐसा बनाया, कि कितना balance है nature के concept में आप समझ सकते हो, कि बाई दबाई इसके size को change करता, age के साथ साथ, जैसे छोटे बच्चे का lens का size अलग है, जैसे जैसे उसका age बढ़ते गया, उसका size यदी बढ़ जाता है, इंकिस होता, तो उसका radius चेंज होता है, radius आप curvature चेंज होना जाता है, फोकल लेंज चेंज होना से age के साथ साथ हम को किसी भी object को focus करने का पूरा system चेंज हो जाता है, कितना अध्भूत है, लेकिन जब अब आप संचोगे किसार ऐसा तो नहीं, यह चेंज होता है, यदी किसी कारण से lens के size में change हो जाए, यदी वो secure के compact हो जाए, या expand हो जाए, या कुछ हो उसमें problem आ जाए, तो फिर defect है, उसी को remove करने के लिए फिर हम क्या करते है, lens यूज करते है, additional lens यूज करते है, जो अप अबर देखिए, यह जो parts आप देख रहे हैं, इसमें सबसे important, इसके बाद जो सबसे important part है, यह lens के सामने, यह black color का आपको, यह हुमें नाइमी यहाँ पर फिर दोनों तरफ से indicate किया हुआ है, यहाँ पर मैं आपको इसको highlight करके बता रहा हूँ, यह वाला portion आप जो देख रह रहे हैं, जो blinking हो रहा है, यह क्या है, pupil है, जो आप अपने, इस magnifying figure में यहाँ पर देख रहे हैं, यह real में human eye का figure है, उसका inner part का यहाँ पर expression है, यह lens के सामने black color का आपको दिखाई दे रहा है, वो क्या है, pupil है, ठीक है, इसके बाद यहाँ पर देखो, जिसमें वो connected होता है, यह iris, iris है, iris को भी double address हो, आप देख रहे हैं, यह इसका, जो blue color का आपको दिखाई दे रहा है, वो iris है, जो अपने आप, आँख में आप देखते हैं, कि बीच में black, इस part के चारो तरब, जो white, blue color का जो होता है, वो iris है, इसके बाद यह कार्निया, यह कार्निया है, जि suspensory, ligament होता है, जो दोनों तरब से उसको attach करके रखता है, clear, इसके बाद आप इसके back side में देखो, scleria, जो उसका outer surface होता है, जो cover करके उसको रखता है, ठीक है, क्रोइट, retina सबसे important part है, retina एक ऐसा part है, जहां पर हमारा image बनता है, अभी मैं आपको image formation जब इसके बताऊंगा, यह तो introduction है, human eye का, इसके बाद, optic nerves and central retinal artery and wind, clear, यह इसके part है, अब आपको इसको with figure उसको क्या करना है, आपको name उसके लिखना है, इसकी आप सबसे पहले practice कर लोगे, तो यह तो आपके practice कमेंटर ही, ज़्यादा कुछ ने समझाने कर नहीं है, यह आप practice कर लोगे, और यह important बात ध्यान रखना, किसमें जो lens लगा होता है, convex lens होता है, और उसमें growth नहीं होता, देखो, nature ने अलग-अलग, हम human eye पढ़ रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको general knowledge बता दूँ, कि nature ने अलग-अलग, जितने भी यहाँ पर living, यह कहना चाहिए, animals हैं, या फिर जो भी हैं, इनके eye का construction अलग-अलग धंग से किया है, जैसे elephant है, elephant का जो eye में lens लगाया गया है, व जैसे dog में color blindness होता है, जैसे बहुत से अलग-अलग animals के जो nature है, बोख है, अलग-अलग होता है, हम यहाँ पर पढ़े, human eye, तो यह figure आप अच्छे से practice कर लोगे, अब हम देखते हैं इसके defects, next, defects देखो, तो इसमें three defects होते हैं, first is myopia, that is also known as sad sightedness, ठीक है, तो यह three types की defects हम यह यहाँ पर पढ़ेंगे, यहाँ पर figure में आपको बना हुआ है, लेकिन उसको मैं आपको फिर से अलग से explain करके बताता हूँ, यह figure की भी आपको practice करना है, start sightedness का मतलब होता है, जब हम start नजदिक के चीजों को अच्छे से देख पाते हैं, generally इसमें student confused हो जाते हैं, start sightedness यह हमको past का इसमें दिखाई देता है, okay, start sightedness past का देखो, यह first number का figure यहाँ पर देख रहे हो, first number के figure में इस first number के figure में आप देखो, far point आप है, myopia eye, यह क्या है, healthy eye का figure है, first number में आप जो figure देख रहे हो, यह healthy eye है, मतलब इसमें कोई defect नहीं है, इसलिए जो object होता है, यह point object से चलने वाले जो rays है, यहाँ पर यह convex lens लगा हुआ है, देखो, यह lens है, और इस convex lens से यह retina पर, ठीक है, यहाँ पर retina पर क्या होता है, यह focus हो जाता है, retina पर focus होके हमको यहाँ पर image बनता है, that means यह जो point आप object है, image आप the object है, एक important बात ध्यान रखना, कि lens चुक इसमें convex lens लगा होता है, convex lens रियल image बनाता है, और रियल image का होता है, inverted होता है, तो जब हम किसी object को देखते हैं, तो actual मुसका lens से जो image बनता है, वो inverted बनता है, लेकिन processing के बाद brain retina से, जब brain में हम उसको experience करते हैं, क्योंकि brain feeling करता है, actual में eye is a device instrument, ठीक है, eye एक instrument है, वो instrument image बना के अपना काम खतम कर देता है, बाकि उसको पूरा देखने का काम को करता है, brain करता है, तो brain पर इसका information जाता है, और वहाँ पर हो क्या होता है, सीधा हो जाता है, जो inverted image है, वो erect हो जाता है, तो यह real image होता है, real or inverted होता है, रेटीन पर, लेकिन by the way क्या हो, suppose eye में कुछ ऐसा problem हो जाए, अब इसको second number का देखना, second number का जो figure है, वो disease वाला figure है, इसमें हो गया है, myopia, eye में myopia हो गया है, तो यहाँ पर क्या होता है, यह जो rays आप देख रहे हो, यह जो object से parallel incident रहे हैं, उसको यह lens क्या करता है, पहले focus कर देता है, यह image बना देता है, image बनना था वहाँ, image बनना था रेटीना पर, लेकिन उसके पर, इसलिए सको start sightedness बोलते हैं, यहाँ उसका sense है, start sightedness का मतलब होता है, वो नजदीक में बन जाता है, बनना था रेटीना में, बनना था यहाँ, लेकिन बन गया उससे पहले, इसल नजदीक का चीज हमको अच्छा से दिखाई देता है दूर का दिखाई नहीं देता है अब देखो इसको रिमूब करना है तो थर्ड नंबर का जो फिगर है वो करेक्शन है कि हम करेक्श करने करेक्शन के लिए क्या करें तो करेक्शन के लिए हम क्या करते हैं यहाँ पर जो यूज करते हैं वो lens क्या है ये correction के लिए हमने use क्या है lens concave the lens used for correction is concave lens क्योंकि concave lens is divergent lens क्या होता है यहाँ जो image बना है उस image को हमको क्या करना है फैलाना है दूर करना है कहां ले जाना है retina में ले जाना है clear क्योंकि आप healthy eye के condition में देखो healthy eye में image को यहाँ बनना था अब वो यहाँ बन गया तो हमको क्या करना है race को diverse करना है और diverse करने का काम को उन करता है concave lens करता है इसलिए हमने इसके correction के लिए concave lens यूज किया clear तो यह एक important बात है key to remove myopia we used concave lens एक्जाम जाता है multiple choice में पूछ सकता है और complete जैसे यह आपको two marks का three marks का आया तो आपको पूरे three figure बना के explain करना है first healthy eye second is myopic eye and third is correction of the myopia ओके यह होता है myopia ओके चले आगे फिल now next is next आप यहाँ पर देख रहे हो hypermetropia that means long sightedness long sightedness का मतलब दूर का हमको अच्छा दीखता है जो दूर का object होता है वो हमको अच्छा दीखता है साफ दीखता है और नजदीक का हम नहीं देख पाते है जैसे हमको पढ़ना है कुछ book पढ़ना है हम नहीं पढ़ पाते है लेकिन दूर का देखेंगा वो healthy eye है, जैसे हमने यहाँ पर बनाया था, कि यहाँ पर इसका image बन गया, यह real position है, इसका, यह image का real position है, okay, now second is hyper metropic eye, that means इसमें disease हो गया है, तो देखो यहाँ पर क्या होता है, इसको क्या हो, long sightedness हो, long distance में, यह यहाँ पर image बन गया, दूर में बन गया, वह retina से दूर बन गय पर चुरे लिए अप आप समझ गए होगे, second number में क्या है, defect है, और third number के figure में आप देखो, यहाँ पर देखो, हमको मालूम है, कि यह जो rays है, यह जो dotted color से, rate color से, आप dotted देख रहे हो, यह जब lens में यहाँ पर पहुँचेंगा, यह lens, तो यह convex lens है, यहाँ पर हम lens used कर रहे हैं, यह कौई लेंस है, convex, convex lens उसकर रहे हैं, क्योंकि convex lens उसकर करते है, conversion lens है, वो rays को converge करता है, मतलब जो दूर फैल रहे थे, उनको converge करके, और इस तरह से डॉक्टर जो check करते हैं, हमारे आई का जो check करते हैं, वहाँ पर वो calculate कर लेते हैं, कि कि तने focal फोकल लेंद का मतलब जो मसीन से चेक करते हैं उसे पता चलता है कि कितना दूर में इमेज बन रहा है तो कितने फोकल लेंद का हम लेंद्स यूज करें कि वो प्रापर आके रेटिना में बने लगे या हमको अलग-अलग लेंद्स वो पहना के देखते हैं और रिडिंग करने भी important है, क्योंकि हम अपने body का एक important part है, यदि उसको बारे में ना जाने हैं, उसको ना समझें हम physics की इतना पढ़ेंगे, क्या करेंगे बाद में life में physics की इतना use करेंगे, वो बात की बात है, पहली बात यह है कि human body का इतना important वो part है इसके बारे में हमको जानना चाहिए, clear क्योंकि हमको future में वो काम आएगा ये हो गया हमारा कौन सा hypermetrophia, that means long-sightedness, ओके, ये figure बनाने के आप practice कर लेना, अच्छे से now next is press biopia, press biopia actual में क्या होता है, ये age के कारण होता है, ठीक है, ये old age के कारण अब आजकर old age के ज़ुरात भी नहीं पढ़ता कम age में भी हो जाता है लेकिन generally ये natural way में देखें, तो एक age के बाद 40 year हो गया तो आप आपको चस्मा लगेगा, ऐसा आपने सुना होगा कहीं भी आपको घर में सुना हो कहीं भी, कि 40 year age के बाद आपको रीडिंग लेंस लगेगा that is प्रेस बायोपिया कि naturally health के साथ साथ उसके जो muscles है हमारे eye के वो सब क्या होते है, age के साथ साथ उसमें थ्वा सचे जाने लगता है, और इस कारण से ये problem आता है तो यहाँ पर आप देख रहा है इस figure में ये healthy eye है first number में देखो, इसमें कोई disease नहीं है disease नहीं मतलब ये रेटीना पर image बना ये तो आपको तीनों में common figure है क्योंकि common figure healthy eye का तो क्या होगा, जिसमें कोई defect नहीं है उसका image तो रेटीना पर ही बनेगा लेकिन इसमें क्या होता है प्रेज बायोपिय काई ये होता है, प्रेज बायोपिया का position बन जाता है इसमें ठीक है, near point आप प्रेज बायोपिया यहाँ पर कहाता है, near point पर होता है प्रेज बायोपिया के, इसके बाद प्रेस बायोपिया का condition जब बनता है तो रेटीना से बाहर बनने लगता है और कभी रेटीना के अंदर भी बनने लगता है इसमें दोनों तरह condition होते हैं और correction के लिए क्या बोलते हैं इसमें जो lens लगाया जाता है ध्यान में रखना ये क्या है by focal length है by focal length by focal length use करते हैं by focal length मतलब क्या होता है जिसमें convex, conqueo, convex, conqueo, convex जो होता है double focal length या reading lens नीचे अलख लगाया जाता है और उपर में अलखs lens लगाया जाता है तो इस तरह से क्या करता है by focal length का use करते हैं इसको use करने के लिए मतलब convex, conqueo का mix भी हो सकता है canvas, conqueo को mix हो सकता है double focal होता है upper, upside का, upper का नीचे का अलग और उपर का अलग जिसका नीचे हम reading lens मोलते हैं यह कहलाता है press biopia clear तो यह हो गया human eye और उससे related defects and its correction कि उसको correct कर सकता है यह इस chapter का बहुत important topic है अब हम start करते हैं इस chapter में next topic है वो है prism मतलब dispersion of light colorful word next is dispersion of light चलो देखो dispersion of light dispersion of light यह क्या है dispersion of light का मतलब है कि the distribution of seven colors of the light light में जो seven colors होते हैं ठीक है light में जो seven colors होते हैं यह dispersion कहलाता है actual में light में seven colors होते हैं यह आपको पता है और light में seven colors होते हैं ये सबसे पहले जिस scientist ने बताया वो scientist कौन है Newton First, Newton introduce the seven color of lights light having seven colors is introduced by Newton Newton ने सबसे पहले बताया कि light में seven colors होते हैं कैसे बताया Newton को कैसे पता चला actual में Newton का ये जो seven colors में बताने का event है वो accidental है, Newton ने जितने भी rules दिये, nature को study करके दिये, इसलिए बोला जाता है scientist of the nature, Newton is scientist of the nature, वो nature के scientist है, जिनतना भी rule दिया, चाहे gravitation हो action reaction हो, या seven colors का light हो, चाहे sound हो, सब nature से related हैं उनका rules है, तो Newton एक दिन अपने laboratory में experiment कर रहे थे, और window के पास बैठे, कुछ work कर रहे थे, वहाँ glass का एक तुकड़ा a tandem statement कटा हुआ perfect prism नहीं था, वो रखा हुआ था, और window से कुछ light rays incident होके, उस glass slab से पार होके बाहर निकल रहे थे, और उनके notebook पर कुछ colorful strips बन रहे थे, जैसे जनरली आपने देखा होगा, तो newton का उधार ध्यान गया, और उनने सोचा कि यह colorful strips क्यों बन रहे हैं, जब light इसमें से incident हो रहे हैं, तो उन्होंने फिर उसका deep study किया, और वहीं से उन्होंने declare किया, कि light में seven colors होते हैं, ओके तो यह है, light में seven colors होना, and what is dispersion of light, the dispersion of the light means the distribution of its component, seven components, seven colors, is called dispersion और dispersion के लिए जो हम device use करते हैं, वो है prism देखो, इस chapter को आप 12th class में बहुत detail में पढ़ोगे, बहुत ज़्यादा detail में, इस class में आपका only introduction है, कोई derivation नहीं कोई calculation नहीं, कोई formula कुछ नहीं इस class में, यहाँ only introduction है तो सबसे पहले हम देखने की भाई, एक चौर में प्रीज नहीं है, हले students आप लोगों के लिए एक best opportunity unacademy लेके आया है महारास्त की state board के class 9 और 10 के students के लिए एक course जिसमें आपके सभी विसे की पढ़ाई होगी, और सबसे बड़ी बात यह है कि इस course का जो fee है 2500 वो सिर्फ आपको 99 रुपीज में मिलेगा, इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको हमारा referral code यूज करना होगा जो है जितेंद्र सर लाइब, ये code आप यूज करेंगे, तो 2500 का course आपको सिर्फ 99 रुपीज में मिलेगा, देखे इस course की जो सबसे बड़ी भी सेस्ता है वो ये है कि आपको ये course तीन लेंग़ज में प्रोवाइट किया जाएगा इंगलीज में, हिंदी में और सांथी मराथी लेंग़ज में भी, महारास्टा के टाफ एजुकेटर्स आपको teach करेंगे, और आपको best teaching faculty मिलेगा free test series मिलेगा revision batches मिलेंगे crash course होगा, और सबसे अच्छी बात आपके doubt clearing session के लिए live doubt solving session होगा और आपको previous year के महारास्ट बोट के question paper भी तयार कराये जाएगे, अब आपको करना क्या है, आपको हमारे वीडियो के नीचे description में link मिलेगा और आप वहाँ पर unacademy के app download करके इस link के तुरू आप इसका subscription ले सकते हैं, जो आपके लिए बहुत best है, ओके, thank you तो देखे, prism में क्या है, एक three dimension figure है, लेकिन हम three dimension नहीं बनाते हैं, जब ray diagram बनाते हैं तो two dimension नहीं बनाते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं इसके surface आपको बता दूँ कि किस तरह से अपन prism में बनाते हैं, ठीक है चलिए यहाँ prism अपन consumption कर ले यह मैं three dimension आपको बता रहा हूँ, prism clear, इस तरह से होता है prism तो prism में आप surface देख रहे हैं, यहाँ पर जो आप surface देख रहे हैं यह surface यह rectangle surface है, देख रहे हैं, आप rectangular surface है second number में भी आप rectangular surface, मैं यहाँ से आपको बता दूँ यह second number का rectangular surface है यह और एक आप back side में देख रहे हैं, different different color से बता दूँ तो आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा वो देखिए, यह back side में आपको दिख रहे हैं green color से यह भी एक rectangular surface है एक आप red में देख रहे हैं, एक blue setting के हमें एक green color से तो यहाँ पर prism में क्या होता है, three rectangular surfaces होते हैं और two triangular surface होते हैं, triangular surface कौन सा है यह आप देखो, यह एक triangular surface है और एक triangular surface यह आप नीचे देख रहे हो इस तरह से हम कर सकते हैं, prism के definition में prism is a transparent medium having five surfaces three surfaces are rectangular and two surfaces are triangular and if light passes through prism, then light distribute in its component that means seven color is called prism prism एक ऐसा device है, जो five surface से मिलके बनता है जिसमें three surface rectangular होते हैं, two surface triangular होते हैं अब जब कोई light rays उसमें से पार होता है, तो seven color में distribute हो जाता है, this is prism तो यह prism है, लेकिन हम इस तरह के figure से prism को represent नहीं कर सकते, तो prism को हम कैसे सो करते हैं, फिर देखो prism हम सो करते हैं, simple triangle से यह prism है, suppose इस तरह से हमने एक prism लिया, और prism में किस तरह से हम represent करते हैं, reflection को यह देखो a, b, c is prism, a, b, c एक prism है, और इस prism में हम incident रहें, और पूरे इसको represent करें, तो कैसे करेंगे देखिए मैं incident lake को ले लेता हूँ, blue color से, देखो यह एक incident रहे है, ओके, इसके बाद यह refracted रहे है, और यह emergent रहे है, किस तरह से, यहाँ पर हम normal ड्रा करेंगे, तो suppose हमने यहाँ पर, यह normal ड्रा किया, यह एक normal है, और यहाँ पर हमने एक normal ड्रा किया, मैजिक है यह board भी तो, उतना part अलग बहुत जाता है, अभी मेरे कोई बहुत से function इसके लर्नक करने पड़ेंगे, चलिए ठीक है, यह dotted line मुझे ड्रा करना है, तो यह एक second normal है, clear, इसको हम color दे सकते हैं, इसको भी हमने यह color दे दिया, तो यह incident ray आप देख रहे हैं, अब यहाँ पर हम आपको इसको represent कर दें, यह incident ray है, यह normal है, यह reflected ray है, और यह emergent ray है, clear, the angle between incident ray, अब यहाँ पर dispersion क्यों होता है, यह मैं आपको explain कर दूँ, देखे, dispersion का region क्या है, यह incident angle है, I, यह angle of reflection है, यह भी angle of reflection है, यह इसको बते हैं, angle of emergent, यह समने light के chapter में आपने पढ़ा है, लेकिन prism एक ऐसा device है, जिसमें एक और angle बनता है, और वो angle है, angle of deviation, angle of deviation किस तरह से बनेगा देखिए, इस ray को यह दि मैं आगे बढ़ा दूँ, और यह वाले ray को यह दि मैं पीछे बढ़ा दूँ, इस तरह से, तो incident ray को आगे बढ़ाने पर, और reflected ray को पीछे बढ़ाने पर, incident ray को आगे बढ़ा दिया, और reflected ray को पीछे बढ़ा दिया, तो दोनों का जो intersection point है, वो del कहलाता है, यह कहलाता है angle of deviation, यह angle of deviation है, और light में जो seven colors होते हैं, वो सब के angle of deviation क्या होते हैं, different different होते हैं तो angle of deviation different होने के करण क्या होता है यहां से जब हम light rays को बाहर करेंगे light rays जब यहां से बाहर जाएगा मतलब emergent होगा तो यहां पर यह अलग angle of deviation बनाएगा एक रे और अलग से angle of deviation बनाएगा तो यहां पर अलग अलग angle of deviation बनाने के लिए क्योंकि seven emergent trace चाहिए क्यों seven emergent trace चाहिए क्योंकि seven angle of deviation उनको पीछे जाके बनाना है तो seven colors होने के काराण सबके angle of deviation अलग-अलग होते हैं इस तरह से prism जब light इससे बाहर होता है तो वो seven color में distribute हो जाता है यहाँ पर एक important बात ध्यान रखना आप वो यह है कि violet color का जो angle of deviation होता है जिसकों del विस रिपेजन करते हैं angle of deviation of violet color is maximum and angle of deviation of red color is minimum यह ध्यान रखना यह maximum होता है यह है maximum और यह है minimum इसलिए जब light prism से बाहर निकलता है तो सबसे नीचे में जो color होता है सबसे नीचे में color होता है वो violet color होता है और सबसे उपर में जो color होता है वो rate color होता है यह ध्यान रखना क्यों क्योंकि violet color का deviation सबसे ज़्यादा होता है और rate color का deviation सबसे कम होता है यह important बात है तो यह है आपका distribution of light in seven cars यह तो बस इतना ही नालेज है आपके class में बाकी 12th class में prism पर पूरा एक chapter है dispersion of light पर तो यहाँ पर आपको शिर्प दो तीन important बाद जान रहा है what is prism clear and what is angle of deviation angle of deviation is the angle between incident and emergent what is the cause of dispersion because the angle of deviation of seven colors are different are there wavelength is also different wavelength different होता है इसलिए उसका angle of deviation different होता है ठीक है तो light के seven colors में होने के यह reason है तो यह prism का आप इसमें figure draw का ले ना यह समझे ना यह है prism इसके बाद इसमें हमको पढ़ना है scattering clear scattering of light यह important topic है और आपके exam में यह topic आ सकता है scattering light के scattering क्या है इसकेट्रिंग आप light means मैं बहुत कामल लेंग्वेज में बोलूं तो mixing आप seven colors of the light light में जो seven colors होते हैं उनके आपस में mix होना scattering है actual में होता क्या है scattering को सबसे पर देखो scattering का हमारे Indian scientist से बहुत ज़्यादा close relation है इसलिए भी हमारे बहुत important है कि अभी तक इंडिया में only one scientist को physics में nobel prize मिला है किसको डाक्टर सीवी रमन डाक्टर सीवी रमन को nobel prize मिला और किसके लिए मिला scattering के लिए वो सीप में traveling कर रहे थे सीप में वो जा रहे थे कहीं foreign जा रहे थे तो deck में बैठे वो देख रहे थे C के color को तो उनको blue color दिखा skype blue दिखा तुन्होंने वहीं सोचना ही start किया कि C और skype blue ही क्यों दिखते है और वहाँ से सोचते सोचते इस result पर पहुंचे scattering पर scattering पर उनका बड़ा experiment है उसके लिए उनको nobel prize मिला scattering का जो basic fundamental है हमारे Indian scientist डाक्टर सीवी रमन से रिलेटेड है और इसके उनको nobel prize मिला only one person अभी तक के वाल यही person है ति scattering का मतलब होता है mixing up of seven colors of the light यह कैसे होता है देखो actual में sun का जो हम यहाँ पर समझते हैं यह sun का position है clear और यहाँ पर हम suppose कर लेते हैं कि यह earth है यह earth का surface है और sun से जब light incident होता है sun से light इस तरह से earth light rays जब earth के तरह पाते है sun से तो इससे क्या होता है पहले sun और earth के बीच में बहुत बड़ा area ऐसा है जहाँ पर vacuum है कोई कुछ नहीं है कोई air particles नहीं है dust particles नहीं है तो यहाँ पर light क्या है direct incident होता है लेकिन जैसे ही जैसे यह light atmosphere पर entry करते हैं यह suppose atmosphere है atmosphere पर जैसे यह light rays entry करते हैं तो light में जो seven colors हैं वो यहाँ पर dust particles हैं या air particles हैं इनके साथ में यह seven color क्या हो जाते हैं mix हो जाते हैं seven color के mix होने के कारण यह color आपको ठीक सरी नहीं करहोगा लगता है sky को blue बनाना है न मुझे तो light के जो seven colors seven color mix होने के बाद इनका जो resultant color है resultant color मतलब आप seven color को mix कर दोगे तो एक नया color बनेगा तो इनका जो seven colors का जो mixing करने के बाद जो color बना वो बना blue वो blue color बना और इसलिए हमारा sky क्या दीखता है blue color का दिखाई देता है तो यहाँ पर मैं दोनों बात आपको explain कर दिया कि what is scattering and why the color of sky is blue due to scattering scattering से क्यों blue color का दिखाई देता है क्योंकि blue color का scattering क्या होता है यह maximum होता है the scattering of blue color is maximum यह maximum scattering होता है इसलिए क्या होता है कि maximum skating के current जो resultant color बनता है वो blue color का इसी करण से हमारा sky भी blue दिखाई देता है और water का surface मतलब sea भी blue color का दिखाई देता है और बहुत से region है इसके और आप लोग बुक से अपने पढ़ लोगे जैसे the color of sun at sun rising time and sunset time is radius radius color का या rate color का दिखाई देता है उसका region क्या है कि जैसे है यह एक figure बना के बताता हूँ यह earth में suppose यहाँ पर आप हो और यह sun का position से तो light rays जब इस तरह से हम तक पहुंचते हैं reflection के बाद तो sun का जो position होता है एकपर में इसका image नरी image बनता है यह सब आपको पढ़ाया गया है light के पहले वाले chapter में तो यह जो image बनता है virtual image, इसका जो virtual image बनता है sun का sunrise के time में तो यहाँ से जो light rays हम तक पहुंचते हैं वो बहुत जाधा distance में होता है तो बहुत जाधा distance में होने के कारण जो scattering होता है तो scattering में जो color बनते हैं उसमें सब only rain color ही हम तक approach कर पाता है क्यों कि rate color का wavelength सबसे ज़्यादा होता है तो rate color का wavelength सबसे ज़्यादा होने के कारण यहां तक only rate color पहुँच पाता है और बाकि सब जो color है वो क्या हो जाते हैं रास्ते में रुख जाते हैं क्योंकि rate color का wavelength wavelength क्या होता है? maximum होता है और जिसका wavelength maximum होता है वो maximum distance टेवल करता है इसलिए sunrise के time और sunset के time वो far distance होता है sun हमसे बहुत ज़्यादा दूर होता है जिसके करण क्या होता है वो हमको rate color का दिखाई देता है तो यह actual मुसका image होता है real sun तो नीचे होता है जो rate color का हम देखते है morning में sunrise होते हुए actual में sun नहीं है वो sun का image है और rate क्यों दिखा क्योंकि बहुत ज़्यादा दूर होने के करण after scattering only rate color will be approach वो केवल approach कर पाएगा तूसरा कोई करण वहाँ तक नहीं पहुँच पाएगा इसलिए वो rate ता same होता है sunset time में तो यह कुश एक्जमपल है खास कर सबसे important example है कि color up sky is blue white due to scattering तो यह scattering का introduction है और इसके बाद फ्रास हमको पढ़ना है इस chapter में rainbow यह भी colorful word का matter है rainbow clear rainbow हिंदी में इंद्र धनुस है ना इंद्र धनुस rainbow rainbow क्यों बनता होगा the cost of rainbow is dispersion of light हमको मालूम है light में 7 colors होते हैं distribute होते हैं तभी हमको color दिखाई देता है तो rainbow का situation कैसे बनता है suppose suppose after rain बारिस के बाद कोई water droplets ऐसा स्काई में क्या हो गया रूप गया यह यह water droplets है पानी का बूंध है यह बारिस के बाद देखो rainbow एक special situation है आपने कभी वाज किया होगा कि rainbow बनने का जो प्रापर टाइम है एक्ट्वाल में rainbow बनने का जो टाइम है जनरली आपने इसको morning में 9 to 10 am इन जनरल ना किसी दिन 8.30 में बन जाए तो बोलना है सर्द आप तो बहुत है 9 to 10 के बीचे बनता आज पहले बन गया एक 90% केस में 9 to 10 am are 4 to 5 pm सीजन का उसार यह चेंज भी हो सकता है टाइम इस टाइम में rainbow बनता है क्यों इसका region का है आपने कभी दोपहर को 12 बज़े नहीं देखा होगा rainbow यह बहुत कम rare देखा होगा उसका कारण क्या है कि light rays को क्या होना चाहिए इसमें water drop plates में इस तरह से angle बना के incident होना चाहिए इस तरह से यह ऐसा incident होता है यह तभी हो सकता है जब यह 9 to 10 का time हो या evening में 4 to 5 का time हो ठीक है थोड़ा बहुत plus में इस हो सकता है अब यह क्या होता है यह rays यहाँ पर इंट्रेक करते हैं यहाँ पर इसमें हो जाता है यहाँ पर हो जाता है diffraction ठीक है diffraction होने के बाद वो अंदर entry करता है और यह यहाँ चला गया बेंड हो गया सपोस यहाँ नार्मल ग्राक किये टूर्स नार्मल बेंड हो गया वो समझे अब यहाँ से क्या होता है जब यहाँ से इसको बाहर निकलना होता है क्यों यहाँ पर फिक हो जाता है टोटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन यहाँ पर angle of incident जो होता है वह critical angle से ज़्यादा होता है सब पीछे के chapter में आप पढ़ चूगे what is critical angle, total internal reflection सब पढ़ चूगे आप तो यहाँ पर light कर क्या हो जाता है total internal reflection हो जाता है और यह यहाँ पहुँच जाता है यहाँ situation ऐसा बनता है कि angle of deviation बन जाता है और angle of deviation बनने के काराण यह light क्या होता है 7 color में distribute हो जाता है इस तरह से light 7 color में distribute हो जाता है यह एक water drop plate का condition है ऐसा इन finite number of water drop plates होते है और जिसके काराण क्या होता है वो बहुँच से strips हमको दिखाई देते हैं यह कहलाता है rainbow आप higher class में detail में 12 में और पढ़ोगे कि rainbow two types के होते है primary rainbow and secondary rainbow primary rainbow में क्या होता है color clear दिखाई देता है secondary में थोड़ा सा blur दिखाई धूंता दिखाई देता है और primary rainbow में अंदर के तरब जो होता है violet color होता है बाहर में red color होता है लेकिन secondary में order change जाता है पहले red होता है बाहर में violet होता है और बहुत से differences ने लेकिन आपको इस class में उतना detail में नहीं पढ़ना है rainbow का बस region जानना है तो rainbow किस तरह से बनता है अब यहाँ पर आप सोचोगे कि actual में rainbow कर भ़ही क्यों दिखता है वो मतला मतला है धनूस की तरह दिखता है इंद्र धनूस ठीक है तो धनूस की तरह दिखने कर रिजन क्या है actual में पूरा circular बनता है वो actual में इसका condition ऐसा होता है मैं आपको थोड़ा बता दूँ यह suppose earth है और यह जो rainbow बनता है वो पूरा circle में बनता है color नहीं दिखा क्या आपको चलो इसको मिटा दूँ मैं यह rainbow पूरा circle में बना हुआ है अब हम यहाँ पर है हमारा position है कि हम क्या है यहाँ पर है तो यहाँ पर हमारा visible area कितना होगा इतना होगा ज़्यादा से ज़्यादा तो हम उस पूरा circle के एक small arc को ही देख पाते हैं इसलिए हमको लगता है कि ऐसा बो बना हुआ है ऐसा लेकिन वो इधर भी होता है और इधर भी होता है ठीक है एक बार मेरे खाल से किसी computer exam में एक question आया था कि यदि आपको पूरे बो को देखना है circle फाम में तो आपको कहां पर रहना पड़ेगा तो अर्थ से आप कहीं से नहीं देख सकते है उसके लिए आपको space में जाना एस्टोनार्ट देख सकते हैं कहां ये अर्थ का center है और अर्थ का center के बाहर आ जाए आए आप महान जहां पर मैंने यहां पर paint को रखा है यहां से देखेंगे जैसे मैं यहां खड़ा हूं मुझे circle यहां दीख रहा है लेकिन मैं board के अंदर घूज जाओं तो मेरे को छोटा सा पार्ट दीखेगा आप समझ गया होंगे अर्थ के जितना visible area हमारे approach में होता है उतना देख बाते हैं तो यह rainbow है एक बार complete exam में आया था कि किस position पर rainbow हमको complete दिखाई देगा तो at the any point of the axis of the earth अर्थ का जो axis है उसके किसी point पर आप रहेंगे तो पूरा आप complete बो को देख पाएंगे astronauts लोग ऐसा कई बार देखते हैं अर्थ से जब उपर होते हैं पूरा अर्थ उनको दिखाई देते रहता है उस condition में उसको देख पाते है ring की तरह clear यह है rainbow तो बस यही है आपका एक छोटा सा chapter ठीक है मैं तो यह chapter बहुत दिन तक pending में रखा मैं समस्ता था general knowledge type का question इस students इसको पढ़ लेंगे ज्यादा दीकर नहीं होगा लेकिन कई बार कई students ने कहा कि sir human eye पढ़ा दो colorful तो यह था हमारा colorful word ठीक रंगी इन दुनिया देख लिए हैं आप लोग ने रंगी इन दुनिया 12th class में जब आप जाके फिजिस पढ़ेंगे तो इस colorful word को बहुत बड़े portion में पढ़ेंगे उस पूरे unit का नाम रहेगा dispersion of light तब तक आप basic अच्छे से clear करके रखिए ओके थैंक्यू